तो my dear student, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत बढ़िया होंगे। आज संबंध एवं फलन प्रश्नावली 1.1 पर ये फोर्थ नंबर की बच्चों हमारी क्लास होने वाली है, जिसमें हम आपको question number second, third, fourth and five solve करवाएंगे बिल्कुल आसान तरीके से। लेकिन हमारा सजेशन रहेगा आपको कि इसके पहले अगर तीन पार्ट्स आपने नहीं देखे हैं तो उनके लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, उनको जरूर देखिए, तभी आप इन क्वेश्चन को बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड हम देखते हैं। सिद्ध कीजिए कि वास्तविक संख्याओं के समुच्चय आर में आर बराबर a comma b, a comma b इस प्रकार है कि एक a less than equal b square, यानी ए जो है वो बी के वर्ग से या तो बराबर होगा या छोटा होगा। अब यहाँ पर आपको दो आर दिए हैं, यहाँ पर दो आर हैं। पहले आर का मतलब है वास्तविक संख्याओं का समुच्चय, इसमें सभी क्या जाएंगी, वास्तविक संख्याएं, माइनस वन भी आएगा, वन अपॉइंट टू भी आएगा, वन पॉइंट टू, माने सारी वास्तविक संख्याएं जाएंगी, प्लस माइनस अनंत से अनंत के बीच में जितनी संख्याएं होती हैं, चाहे वो पॉइंट वाली हो सभी, ठीक है, जितनी भी संख्याएं आप जानते हैं वो सारी वास्तविक संख्याओं के रूप में आ जाती हैं। तो ये सिर्फ समझाने के लिए लिखा। दूसरा जो आर है वो आपके पास क्या है, वो आपके पास है बेटा कि इसमें ए कॉमा बी दो अवयव हैं, वो इस प्रकार है कि ए जो है वो छोटा है बी के वर्ग से या फिर बी के वर्ग के बराबर है। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे ये स्वतुल्य है या नहीं। ठीक है, तो स्वतुल्य के लिए हम क्या लिखते हैं देखना भाई, स्वतुल्य हम लिखेंगे यदि a comma a belongs to R for all a belongs to A, यानी a कॉमा ए अगर संबंध आर में है और ए जो है वो समुच्चय ए का अवयव है। अब यहाँ पर जो ए है, इस ए का मतलब है ये वास्तविक संख्याओं का आर। मैंने ए इसलिए लिखा है ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो। ठीक है, अब सुनिएगा, अगर हम वन कॉमा वन रखते हैं ए कॉमा ए की जगह तो, तो ये सही हो जाएगी, भाई वन जो है वन के वर्ग से छोटा नहीं है तो बराबर तो होगा। अगर आप टू कॉमा टू रखेंगे तो ये भी आपको आर में मिल जाएगा, क्योंकि जो टू है वो दो के वर्ग से छोटा होता है, या तो बराबर होना चाहिए या छोटा होना चाहिए, तो कम से कम छोटा हो रहा है, एक कंडीशन फॉलो कर रहा है। लेकिन कुछ संख्याएं ऐसी भी हैं जो इस कंडीशन को फॉलो नहीं करेंगी। अब आप सोच रहे होंगे कौन सी संख्या है, तो आप एक चीज रखिए one upon two comma one upon two, ये ले लीजिए। फिर आप देखिए वन अपॉन टू जो है वो वन अपॉन टू के वर्ग से छोटी नहीं होगी, ना ही उसके बराबर होगी, क्योंकि देखो एक बटे दो और एक बटे दो का वर्ग हो जाएगा एक बटे चार, जो कि इसको फॉलो नहीं कर रहा, मतलब एक बटे चार छोटी संख्या होती है एक बटे दो से, जबकि यहाँ पर ये बोला कि एक बटे दो को एक बटे चार से छोटी होनी चाहिए या उसके बराबर होनी चाहिए, तो ये कंडीशन को फॉलो नहीं करेगा। तो हम यहाँ पर लिख देंगे कि भाई one upon two comma one upon two does not belong to R, जबकि या फॉर ऑल वन अपॉन टू जो है वो वास्तविक संख्या ही है या समुच्चय आर को बिलोंग कर रहा है। ये वाला जो आर है ये वास्तविक संख्याओं का आर है, चाहे तो आप यहाँ पर ए लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ठीक, तो हम लिखेंगे अतः आर स्वतुल्य नहीं है, स्वतुल्य नहीं है। ठीक, दूसरा हम लिखते हैं बेटा सममित। अब सममित संबंध क्या होता है उसको देख लो भाई। सममित के लिए बच्चों हम लिखते हैं कि यदि ए कॉमा बी संबंध आर में है तो हम फिर ढूंढते हैं कि भाई बी कॉमा ए में भी वही संबंध है कि नहीं, बी कॉमा ए आर को बिलोंग कर रहे हैं या नहीं, for all A comma B, A comma B समुच्चय ए के अवयव है। ठीक, अब यहां पर आप देखें वन कॉमा टू ये तो आपको आर में मिल जाएगा, इसका मतलब ये हुआ कि वन जो है वो दो के वर्ग से छोटा है या बराबर है, तो बराबर नहीं है तो छोटा तो है, लेकिन दो का वर्ग एक के वर्ग, दो जो है वो एक के वर्ग से छोटा नहीं होगा, क्योंकि एक का वर्ग एक होता है और दो क्या होगा उससे छोटा नहीं होगा। यहां पर देखना, अगर आप लिखते हैं भाई कि वन कॉमा टू तो ये तो इस कंडीशन को भाई फॉलो कर जाएगा, ये तो सही है कंडीशन, लेकिन अगर आप टू कॉमा वन लिखेंगे ना तो ये जो है ना टू लेस देन इक्वल वन का वर्ग, ये गलत हो जाएगी। बात समझे? तो हम लिखेंगे लेकिन, लेकिन two comma one does not belongs to R for all one comma two दोनों ही सेट ए या सेट आर के अवयव हैं, यानी वास्तविक संख्याएं हैं। तो हम लिखेंगे अतः आर सममित नहीं है, अतः आर सममित नहीं है। ठीक है भाई, अब हम देखते हैं इसका संक्रामक संबंध। संक्रामक देखिए भाई, संक्रामक में थोड़ा आपको उदाहरण ढूंढने के लिए दिमाग लगाना पड़ेगा कि भाई ऐसे एग्जाम्पल लेने हैं जो संक्रामक वाली कंडीशन को फॉलो ना करते हो। तो पहले कंडीशन हम लिखेंगे कि यदि ए कॉमा we are में है तथा v कॉमा सी आर में है तो ए कॉमा सी को भी आर में होना चाहिए, for all A B C ये सेट ए के अवयव होने चाहिए। ठीक, अब यहाँ पे आप देखिए हम एक उदाहरण लेते हैं कि भाई टू जो है टू कॉमा माइनस थ्री ये आपको आर में मिलेगा। ठीक है भाई, two comma minus three R में मिल जाएगा, तथा माइनस थ्री कॉमा वन ये भी आपको आर में मिल जाएगा, बट लेकिन two comma one does not belongs to R, इसलिए स्वतुल्य संक्रामक संबंध नहीं होगा। मैं इसको एक्सप्लेन भी कर देता हूं कैसे। For all two minus three one belongs to R या ए भी लिख सकते हैं। देखो टू माइनस थ्री वन तीनों ही वास्तविक संख्या हैं। अब यहां पर देखना दो और माइनस तीन में संबंध क्या है कि दो को माइनस तीन के वर्ग से या तो छोटा होना चाहिए या बराबर, तो दो जो है माइनस तीन के वर्ग से छोटा है, सही बात है, आर में मिल रहा है। माइनस तीन जो है माइनस तीन को एक के वर्ग से छोटा होना चाहिए, तो एक का वर्ग एक होता है और माइनस तीन एक से छोटा होता है, तो ये भी कंडीशन सही है। अब जब दो कंडीशन ऐसी मिल जाती हैं तब हम ढूंढते हैं कि भाई दो का संबंध माइनस तीन से है, माइनस तीन का संबंध एक से है, तो हम क्या करते हैं दो का संबंध इस एक से ढूंढेंगे। अब हमने देखा भाई दो कॉमा एक भी आर में मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा, क्योंकि दो जो है एक के वर्ग यानी एक से छोटा नहीं होता, इसलिए ये संक्रामक संबंध भी नहीं है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे अतः आर संक्रामक नहीं है, नहीं है। क्वेश्चन नंबर सेकंड फिनिश होता है। देखते हैं question number four, sorry third. Question number third आपसे क्या बोल रहा है, देखें भाई, जांच कीजिए कि क्या समुच्चय one two three four five six में आर बराबर ए कॉमा बी, बी बराबर दिया है ए प्लस वन के द्वारा परिभाषित संबंध आर स्वतुल्य सममित संक्रामक है। स्वतुल्य सममित संक्रामक तीनों ही है, ये चीज हमें जांच करनी है, सिद्ध नहीं करना, यहाँ पर चेक करना है या नहीं। तो यहाँ पर आप देखिए थर्ड वाला समुच्चय यहाँ पर आपको दिया गया है ए बराबर one two three four five six and R जो है वो आपको दिया है सेट बिल्डर फॉर्म में कि ए कॉमा बी इस प्रकार है कि जो v है वो a प्लस वन के बराबर है। अब इसको हम रोस्टर फॉर्म में चेंज करेंगे तो देखना, अगर आप a का मान वन रखेंगे, a का मान रख क्या सकते हैं आप one two three four five six, ये छह में से कोई सा भी, तो a का मान वन रखेंगे तो b का मान कितना आएगा बेटा, टू आएगा, क्योंकि b बराबर a प्लस वन है। जब आप a का मान टू रखेंगे तो b का मान तीन आएगा, a का मान तीन रखेंगे तो b का मान चार आएगा, a का मान चार रखेंगे तो b का मान पांच आएगा, और a का मान पांच रखेंगे तो b का मान छह आएगा। ये आपका हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि a का मान आप छह नहीं रख सकते, क्योंकि a का मान छह रखेंगे तो b का मान सात आएगा, जबकि यहाँ पर सात नहीं दिया है। A और b जो दोनों अवयव होते हैं वो समुच्चय A के अवयव होने चाहिए, बात समझे। अब यहाँ पर देखो स्वतुल्य के लिए।
स्वतुल्य। स्वतुल्य ये बोलता है कि भाई A comma A belongs to R for all A belongs to A. अब कहीं भी आपको इस आर में ए कॉमा ए मिल रहा है क्या? ए कॉमा ए का मतलब हुआ one comma one, two comma two, three comma three, कहीं दिख रहा है? कहीं भी नहीं है। तो हम लिखेंगे कि भाई one comma one, two comma two, dot dot six comma six does not belongs to R for all one two dot dot six belongs to A. यानी छह के छह अवयव समुच्चय ए में तो हैं, लेकिन one one two two three three six six ये आर में नहीं है। तो हम लिखेंगे आर स्वतुल्य नहीं है, अतः आर स्वतुल्य नहीं है, स्वतुल्य नहीं है। दूसरा फटाफट देखें, सममित। सममित, अब सममित के लिए आप देखिए, सममित के लिए हम लिखते हैं कि यदि a कॉमा we ये अगर आपको आर में मिल रहा है तो आपको v कॉमा ए ये भी आर में मिलना चाहिए, तो v कॉमा ए आर में होना चाहिए फॉर ऑल सभी a और b समुच्चय a में होने चाहिए। अब यहां पर आप देखें आर में, आर में वन कॉमा टू तो दिया है, क्या टू कॉमा वन दिया है? देखो भाई वन कॉमा टू है, टू कॉमा वन है क्या? नहीं है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे कि वन कॉमा टू ये तो आर में है, but two comma one does not belongs to R. बात समझे? अतः आर सममित नहीं है, अतः आर सममित नहीं है। संक्रामक के लिए देखते हैं हम। अब संक्रामक क्या बोलता है? संक्रामक बोलता है कि यदि a कॉमा बी ये आर में है तथा v कॉमा सी ये भी आर में है तो a कॉमा सी भी आर में होना चाहिए और a b c तीनों ही सेट ए के अवयव होने चाहिए। अब यहां पर आप देखें वन का संबंध दो से है, वन कॉमा टू मिल गया, टू का संबंध थ्री से है, टू कॉमा थ्री मिल गया। अब वन टू मिल गया, टू थ्री मिल गया, तो वन थ्री हमको आर में ढूंढना है। तो देखो आर में कहीं भी वन थ्री नहीं है, यानी हम लिखेंगे कि वन कॉमा टू ये तो आर में है तथा टू कॉमा थ्री, टू का संबंध थ्री से है और आर में है, बट लेकिन one comma three does not belongs to R, ये आर में नहीं है। तो हम लिखेंगे अतः, सबसे लास्ट में अतः आर संक्रामक नहीं है, संक्रामक नहीं है। यानी दिया गया संबंध ना तो स्वतुल्य है, ना संक्रामक है, ना ही सममित है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड कंप्लीट होता है। देखते हैं हम अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए भाई क्वेश्चन नंबर फोर आपसे क्या पूछ रहा है, सिद्ध कीजिए कि आर में, अब यहाँ पर फिर से देखो ये जो थोड़ा सा डार्क किया गया है ये आर मतलब हो गया वास्तविक संख्याओं का समुच्चय। अब वास्तविक संख्याओं का समुच्चय होता है अपरिमित, जिसमें अनंत संख्याएं होती हैं। दूसरा जो आर दिया गया है वो आपको दिया है Relation वाला, संबंध वाला आर, और Relation वाले आर में ए कोमा बी इस प्रकार है कि ए जो है वो बी से या तो छोटा है या फिर बी के बराबर होना चाहिए। अब आपको ये सिद्ध करना है कि ये स्वतुल्य तथा संक्रामक है लेकिन सममित नहीं है। चलो देखते हैं। तो सबसे पहले तो हम लिख लेते हैं संबंध वाला आर ए कोमा बी दोनों ही इस प्रकार है कि a less than equal B ये आपको दिया है। अब इसको हम डिफाइन नहीं कर सकते क्योंकि अनंत संख्याओं के जोड़े यहाँ पर बनेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हम सेट ए को नहीं लिखेंगे, डायरेक्ट सॉल्व करेंगे स्वतुल्य। स्वतुल्य स्वतुल्य की कंडीशन होती है कि भाई यदि a comma a belongs to R for all a belongs to capital R लिख दो या डार्क सा आर बना दो। ठीक है, अब हम लिखेंगे भाई कि देखना यहाँ पर, अब कोई भी संख्या स्वयं के बराबर तो हो सकती है ना। वास्तविक संख्याओं में आप कोई सी भी संख्या उठा लो, चाहे 0.1 उठा लो, है ना, तीन बटे दो उठा लो, तो तीन बटे दो तीन बटे दो के बराबर तो होगी ना भाई। तो यानी one comma one, two comma two, ये सारी चीजें लिख सकते हैं हम, क्योंकि इसने ये बोला कि ए या तो बी के बराबर होना चाहिए या फिर बी से छोटा होना चाहिए। तो बराबर तो मिल रहा है, छोटा हो या ना हो उससे मतलब नहीं, दोनों में से एक कोई मिलना चाहिए। तो हम लिख सकते हैं कि भाई उदाहरण के लिए आप लिख देंगे कि one comma one, sorry one comma one belongs to R. For example के लिए टू कॉमा टू भी लिख सकते हैं, minus one comma minus one comma minus one comma one minus one भी लिख सकते हैं, है ना। और for all one belongs to capital R, अतः आर स्वतुल्य है, अतः आर स्वतुल्य है। दूसरा देखें सममित। अब देखना भाई सममित में आप देखिए, सममित ये कहता है आपसे कि यदि ए और बी का Relation आर में है तो हमें ढूंढना पड़ता है कि भाई बी और ए का Relation भी आर में होना चाहिए। फॉर ऑल ए और बी दोनों ही सेट आर या सेट ए के अवयव होने चाहिए। अब यहाँ पे आप देखो वन कॉमा टू ये तो आपको समुच्चय आर में मिल जाएगा, मतलब एक दो से छोटा है, ये तो सही बात है, क्योंकि इसने कहा कि या तो ए का मान बी से छोटा हो या बराबर हो, तो छोटा तो है, लेकिन लेकिन।
but two comma one does not belong to R, ये आर में नहीं मिलेगा क्योंकि जो है टू कॉमा वन आपको आर में नहीं मिलेगा क्योंकि दो एक से छोटा नहीं हो सकता और दो एक के बराबर भी नहीं है। तो हम लिखेंगे for all one two belongs to R, अतः आर सममित नहीं है, अतः आर सममित नहीं है, सममित नहीं है। थर्ड वाला देखिए, संक्रामक भी चेक कर लो भाई, संक्रामक। अब यहां पर आप देखना संक्रामक के लिए हम लिखते हैं कि यदि one comma sorry A comma B ये हमें आर में मिल रहा है तथा बी कॉमा सी ये भी आपको आर में मिल रहा है, तो हमें चेक करना है कि ए कॉमा सी ये आर में है या नहीं। For all A B C तीनों बिलोंग करने चाहिए वास्तविक संख्याओं के समुच्चय आर को। ठीक, अब यहां पर आप देखो वन कॉमा टू ये आर में मिल रहा है तथा टू कॉमा थ्री ये भी आपको समुच्चय आर में मिलेगा। ठीक है, मतलब एक दो से छोटा है और दो तीन से छोटा है, तो क्या एक भी तीन से छोटा है? बिल्कुल है भाई, हम लिखेंगे एवं वन कॉमा थ्री ये भी आर को फॉलो कर रहा है। देखो एक दो से छोटा है, दो तीन से छोटा है, तो फिर एक को भी तीन से छोटा होना चाहिए जो कि सही है। तो हम लिखेंगे for all one two three belongs to capital R, अतः आर संक्रामक है, अतः आर संक्रामक है। ये हो गया क्वेश्चन नंबर फोर आपका यहाँ पर। ठीक है।